हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकन पर क्लिक कीजिए नए नए वीडियो देखने के लिए नमस्कार दोस्तो जराहट के हिंदी में आप सभी के एक बार फिर से स्वागत है दोस्तो आज हम आपको नवरात्री के अश्टमी के दिन आपको ये एक छोटा सा टोटका या उपाय आप कहलीजिए ये करना होगा यदि आप ये करेंगे तो आपके घर धन प्राप्ती के रास्ते खुल जाएंगे और माता लक्ष्मी आपके उपर किर्पा बरसाएंगी ये उपाय केवल नवरात्री के अश्टमी वाले दिन ही किया जाता है ये एक विशेश उपाय है आईए आज हम आपको बताते हैं दोस्तो नवरात्री जहां नौ दिन तक मात दुर्गा की आराधना करके अध्यात्विक शक्ति प्राप्त करने का तेवार है वहीं कुछ सरल नवरात्री के टोटके उपाय करके आप अपने जीवन की भूस सी समस्या को सदा के लिए समाप्त कर सकते हैं नवरात्रों के टोने टोटके जल्दी ही सुफ फल प्रदान करते हैं तथा आर्थिक और शारेरिक समस्या को खत्म कर देते हैं आज हम आपको बता रहे हैं तंत्र सास्त्र की अनुसार नवरात्री के अचूग टोटके इवं उपाए। दोस्तो धन प्राप्ति के लिए नवरात्री के टोटके उपाए। अश्टमी के दिन घर के पूजा ग्रह में बैठकर उत्तर दिसा में मुख करके बैठे। अपने सामने चावल लाल कुमकुम में मिलाकर एक धेरी बना लें और उस धेरी पर श्रीयंत्र को रखें। श्रीयंत्र के सामने तेल की नौदीपक जलाकर पूजा करें। पूजा समाप्ति के बाद चावल नदी में बहा दें और स्रीयंत्र को आप अपने तिजोरी अलमारी या फिर बक्से में रख दें जहां पर आप धन रखते हों आप देखेंगे कि आपके घर में धन आने लगेगा और आपके घर में धन कमाने के रास्ते लाखों खुल जाएंगे और कुछी दिनों में आप लोग धनवान बन जाएंगे क्योंकि यह उपाय करने से मातल लक्ष्मी आप पर अपार किरपा बरसाएगी दोस्तो हमें उम्मीद है कि आज की जानकारी आपके लिए लाबदायक सिद्ध होगी आज ही आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद